प्रियरंजन और आज के इस एपिसोड में bhel stock ने अपने क्वार्टरली नंबर्स डिक्लेयर करे। तो नंबर्स कैसे रहे, आगे के क्या ट्रेंड हैं, इसको समझे इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करेंगे। आज सिक्स परसेंट की तेजी रही और इस तेजी से आपने इसके क्वार्टरली नंबर्स को तो समझ ही लिया होगा। अब इसके नंबर्स को समझे इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम बिल्कुल फ्री है, उसको भी चाहे तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ देखेंगे तो कंपनी के जो रेवेन्यू रहे हैं, इस क्वार्टर का जो कंपनी ने जो रेवेन्यू डिक्लेयर करा है वो रेवेन्यू कंपनी का 6584 करोड़ का है, जो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे लगभग 28 परसेंट और क्वार्टर ऑन क्वार्टर लगभग 22 परसेंट के इंप्रूवमेंट दिखे। कंपनी जो पिछले क्वार्टर या पिछले ईयर के सेम क्वार्टर पे जो लॉस डिक्लेयर करा था उसके कंपेरेटिवली इस समय देखेंगे तो कंपनी प्रॉफिटेबल होते हुए दिखी है। ओवरऑल इनकम 6700 करोड़ के आसपास का रहा है। कॉस्ट वगैरह देखेंगे तो थोड़े इंप्रूवमेंट होते हुए दिखे हैं, लेकिन कंपनी का ईपीएस जो है वो इस समय कंटिन्यूअस निगेटिव के बाद पॉजिटिव में आते हुए दिखा है। इसके साथ ही कंपनी ने यहाँ देखेंगे BHEL has change accounting standard which has led to other expenses reducing by 234 crore. Company ने अपने अकाउंटेंट को भी बदला है, जिसके कारण 234 करोड़ के कंपनी के जो एक्सपेंसेस थे वो नैरो डाउन होते दिखा, जिसके कारण कंपनी के ईबीटा कंपेरेटिवली जो पिछले पीरियड थे उसके कंपेरेटिवली बेटर होते हुए दिखा है। और यहाँ इसके क्वार्टरली नंबर के अपडेट में ही आप जाकर के देख पाएंगे। आज का वॉल्यूम लगभग लगभग फाइव करोड़ का रहा, जो रिसेंट के कंपेरेटिवली हायर वॉल्यूम है। रिसेंट की डिलीवरी तो ठीक रही, लेकिन ट्रेंड कंटिन्यूअस मिसिंग रहा है। लेकिन <coughs> मैं कहूंगा कि इस समय अगर आप लॉन्ग करते हैं, रियल ट्रेंड मिनिमम 255 के ऊपर ही दिखेगा। तो इस समय अगर आप लॉन्ग है तो प्रॉपर एसएल के साथ जाएं, क्योंकि ये पूरा सप्लाई जोन है। जब तक 255 के ऊपर की क्लोजिंग नहीं होती है तब तक वन साइडेड ट्रेंड नहीं करेंगे। अभी सावधानी बरतें। इस समय स्टॉक जो फोर्थ जून वाला जो काउंटिंग दिन वाले सपोर्ट के आसपास है, इस समय हमारे लिए अगर 212 ब्रेकडाउन किया तो मेजर ब्रेकडाउन होगा और मिनिमम 256 के ऊपर ही लॉन्ग करेंगे। इस समय जो भी लॉन्ग है वो 212 के एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। और बड़े क्वांटिटी तो मुझे नहीं लगता कि इस समय बड़े क्वांटिटी के साथ आपको जाना चाहिए।